कटोरियाँ भी इसे अलग कर लिए। देखिए हमारी कटोरियाँ एकदम बढ़िया क्रिस्पी सिक। यहाँ हम लेंगे दो कप मैदा और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। साथ में अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल इसको क्रिस्पी करने के लिए। देखिए मैं यहाँ पाँच चम्मच यूज़ कर रही हूँ, दो कप मैदा ली है। आपको जितने का भी बनाना हो लास्ट में मैं एक तरीका बता देती हूँ, उससे आपको पता चलेगा आपको कितना ऑयल इसमें मिक्स करना होता है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप हाथों में से इस तरह से लेके देखना, ये इजीली बनने लगेगा। और और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो लगाएँगे। डो हमें लगाना है जैसे हम पूड़ी का लगाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट, ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है, जैसे पूड़ी का उससे थोड़ा सा टाइट। इसे अच्छे से लगाने के बाद में आप इसको अच्छे से गूँथना जब तक कि चिकना नहीं हो जाता। या हमने इस पर ऑयल लगा दिया है, दस मिनट के लिए इसको ढक देंगे, अच्छे से सेट हो जाएगा। दस मिनट हो गए हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं और इसे थोड़ा सा और भी गूँथ लेते हैं। तो यहाँ ही हमारा डो तैयार हो गया है। जितना आप रोटी बनाने के लिए पेड़ा बनाते हैं उतना आप लीजिए और इसे मैं एक साइड में कर देती हूँ। और जैसे आप रोटी को बेलकर तैयार करते हैं जितना पतला, उसे उसी तरीके से हमें बेलकर तैयार करना है। चाहे तो ऑयल ले सकते हैं थोड़ा सा, यदि आपको बेलने में दिक्कत होती है, चाहे तो थोड़ा सा सूखा मैदा ले सकते हैं। और यहाँ आप देखेंगे मैंने इसे एकदम से पतला बेलकर तैयार कर लिया है। इसे हम अगर ऐसे ही फ्राई करने रख देंगे तो ये फूल जाएगा। इसके लिए क्या करना है, फोक से हमें इस तरीके से इसे करना है ताकि ये फूले ना। यहाँ आप देखेंगे मैंने कटोरी ली है, सभी सेम साइज़ की ली है। आप इसी तरीके से कोई भी कटोरी ले लेना और इसे हम सेंटर में रख देंगे और इसके किनारों पर इसको इस तरीके से हमें चारों ओर कर देना है। इस तरीके से सभी तरफ से कवर कर देंगे। क्या होता है आप देखेंगे यहाँ आपको लाइनें दिखेंगी, तो जहाँ थोड़ा सा मोटा रह जाता है उससे क्या करना है, हाथ से ही इस तरीके से कर देना ताकि ये लाइनें ज़्यादा ना दिखें और हल्का सा पतला हो जाए। ये हल्के हाथ से ही करना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है। और आप देखेंगे जो भी एक्स्ट्रा आटा है वो ऊपर आ जाता है। उसे आप चाहें तो हाथ से कर सकते हैं, चाहे तो इस तरह से कैंची से भी उसको हटा सकते हैं। तो ये हम सभी इसके एक्स्ट्रा एजेस निकाल देते हैं और यहाँ आप देखेंगे इसकी कटोरी की शेप आ गई है। अब हमें क्या करना है, इसे हल्का हल्का सा करना है ताकि और भी परफेक्ट लगे। ये देखिए तैयार है। अब हम इसे उल्टा करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए। इसी तरीके से हमने चार तैयार कर लिए हैं अभी। तो चलिए इनको हम फ्राई करने चलते हैं। या हमें ऑयल ज़्यादा चाहिए, ध्यान रखना फ्लेम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, फ्लेम होनी चाहिए medium to low. Medium to low flame पर ही हमें इसे फ्राई करना है, जैसे आप समोसे करते हो। अभी जैसे आपने कटोरी डाली तो वो ऊपर है, अभी ये अंदर तक सिक जाए और इसके कॉर्नर भी अच्छे से सिक जाए थोड़ा सा रह जाते हैं, उसको हम बाद में पलट कर कर सकते हैं, लेकिन इसमें ऑयल हम डाल देंगे, उससे होगा क्या कि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाएंगे और कटोरी प्रेशर की वजह से नीचे आ जाएगी। तो अच्छे से सिकते रहेंगे। ध्यान रखिएगा, फ्लेम रखनी है मीडियम टू लो। आराम से सिकने देना, कटोरी इस तरीके से अभी मत निकालना। मैं आपको लास्ट में एक तरीका बता दूंगी, उससे कटोरी ईजिली निकल आएगी। आपने कई बार देखा होगा कि इसी में लोग कटोरी निकालने की कोशिश करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। मैं जो तरीका बताऊंगी उससे ये अंदर तक अच्छे से सिक जाएगा। जैसे हमने ऑयल डाला है उससे अच्छे से सिक जाएगा। कटोरी निकालने का भी तरीका बता दूंगी। इसके किनारे थोड़े से रह जाते हैं तो इसको पलट कर थोड़ा सा और हम सेक लेंगे। ये देखिए सभी तरफ से अच्छे से सिक गई है और हम इन्हें अभी निकाल लेते हैं। और अभी इन्हें थोड़ा सा ठंडा होने देंगे इनको निकालने के बाद में। और जो दो है हमारे पास वो भी इसी तरीके से हम सेक लेंगे। फिर से इसमें हम ऑयल भर देते हैं ताकि अच्छे से सिक जाए। इस प्रोसेस में आपको ये करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि कटोरी निकालो फिर उसके बाद में उसको और सेको। इसमें ये दोनों ही साइड से सिक जाएगी। फ्लेम मीडियम टू लो और इसी तरीके से इसको सिकने देते हैं। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, अगर कटोरी फिर भी गर्म है तो इस तरीके से कर लेना, ईजिली निकल आएगी। ये देखिए अंदर तक अच्छे से सिकी है। हमें इसे अलग से निकाल के सेकने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। दूसरा तरीका मैं आपको बता देती हूँ कि कपड़ा लेना हाथ में और इस तरीके से फिंगर से उसको एक तरह से पकड़ना, कटोरी ऊपर से कटोरी इजीली निकल आएगी। तीसरा तरीका और भी है, इसको बिल्कुल ठंडा होने दो और कटोरी आराम से निकल आती है। यहाँ ये भी हमारे सिक रहे हैं। एक चीज़ का ध्यान रखना, गरम में ये कटोरियाँ बिल्कुल अलग मत करना, चाहे वो कढ़ाई में हो या कढ़ाई के बाहर हो, कटोरी टूट सकती है, क्योंकि जब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाती है तब वो अच्छे से सेट हो जाती है, तो कटोरी अपने आप ही अलग होने लगती है। ये आप देखेंगे सिकने लगे हैं और इन्हें हम पलट कर इसी तरीके से सिकने देंगे। सिकने में जल्दबाजी नहीं करना, फ्लेम मीडियम टू लो और अच्छा क्रिस्पी इनको गोल्डन सिकने दें। तो यहाँ ये सिककर तैयार है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। हल्का सा इसे हम तिरछा कर लेंगे इस तरीके से, इसका एक्स्ट्रा ऑयल इसी में वापस से चला जाएगा और इन्हें हम अलग निकाल लेते हैं। तो ठंडा होने पर हमने इसकी ये कटोरियाँ भी इसे अलग कर ली है। देखिए हमारी कटोरियाँ एकदम बढ़िया क्रिस्पी हम ले लेंगे। जैसे आप रोटी बनाते हो उतना डो आप ले लें और अब हम इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। जितना पतला रोटी को बेलते हैं उतना ही पतला हमें इसे बेलना है। यदि आपको इसे बेलने में थोड़ा सा दिक्कत होती है तो आप एक काम कर सकते हैं, थोड़ा सा ऑयल ले सकते हैं या सूखा मैदा ले सकते हैं। यहाँ देखिए हमने इसे एकदम से पतला रोटी जैसा बेलकर तैयार कर लिया है। या हमने लिया है फॉइल पेपर, बड़ा लेना है थोड़ा सा, उसे इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे और आप देखेंगे ये लंबाई में है।
और अब हमें इसे कोन की तरह बनाना है। जैसे आप जो मेहंदी का कोन होता है वो बनाते हो, उसी तरीके से, या भेलपुरी के लिए पेपर का कोन बनता है उसी तरीके से हमें इसे फोल्ड करना है। अंदर से भले थोड़ा सा शेप अगर ख़राब होता भी है या परफेक्ट नहीं आता है कोई बात नहीं, लेकिन बाहर से आपका ये ठीक होना चाहिए। तो बहुत ही ईजी है इसे बनाना। और ये देखिए कोन इसका बन गया है। और हल्का सा अगर आप इसे और पतला करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। अब यहाँ इसका ये जो कॉर्नर है इसके लिए आप इसमें चाहे तो स्टेपलर लगा सकते हैं और चाहे तो कोई भी आलपिन लगा सकते हो। और ये देखिए कोन बन गया है। एक्स्ट्रा जो भी ऊपर से था वो हमने हटा दिया है। और ये जो हमने बेल कर तैयार किया था इसको हम फोक से कर लेंगे ताकि ये फूले ना, तो ये भी ज़रूरी है। बीच में से काट देंगे। और अब हमें क्या करना है, कोन हम रखेंगे, हल्का सा खींचना है, ज़्यादा नहीं, और इसे हम इसमें अच्छे से रैप कर देंगे। बहुत ज़्यादा लेयर भी नहीं आनी चाहिए। और इसके किनारे को इस तरीके से, अभी इसको हम चिपकाएंगे लेकिन इसको हल्का हल्का हम इसी पर प्रेस कर देंगे। यह हमने ये पानी लिया है। अब क्या करेंगे, इसका ये जो किनारे हैं ताकि ये खुले ना, इसके किनारे पर पानी लगा देंगे। फिर इसको हल्का सा खींच के इस तरीके से दबा देंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ ये हमारा कोन बनकर तैयार है। नीचे से नोक जैसा कर देना उसको, और ये हमारा कोन बन गया है। और अब हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करते वक्त जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है वो है फ्लेम को लो रखना है, हल्के हल्के बबल्स आने चाहिए और इसी तरीके से लो फ्लेम पर इसको सेकना है। ये देखिए हमारा सिक्का तैयार हो गया है। इसको अलग से और करने की ज़रूरत नहीं कि आप इसके फॉल पेपर को निकालें फिर इसको फ्राई करें, क्योंकि इसके अंदर चला जाता है ऑयल, तो ये दोनों ही साइड अंदर से बाहर से अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो इसी तरीके से हम ये बाकी सभी कोन तैयार कर लेंगे। ऊपर से हल्का हल्का इस तरीके से ऑयल डाल देना, वरना पलट पलट कर भी इसको सभी तरफ से अच्छे क्रिस्पी गोल्डन हम सेक लेंगे। बस ध्यान रखना है फ्लेम होनी चाहिए लो। थोड़ा सा टाइम लगता है सेकने में, लेकिन रिजल्ट इससे अच्छा आता है। यहाँ ये भी हमारे सेकर तैयार हो गए हैं। इस तरीके से हम नाइफ़ की हेल्प से इसका ऑयल निकाल लेंगे, थोड़ा सा रखेंगे और बाकी के हम इसी तरीके से सेक कर हमने तैयार कर लिए। अब इसमें से आपने जो कोन तैयार किया है उसको अभी ऐसे ही नहीं निकालना है, ठंडा होने देना थोड़ा सा, फिर निकालना, वरना कोन टूट सकता। तो पहले अभी इसे हम ठंडा होने देंगे। बाकी जो बन गए हैं मैंने पहले से बना लिए थे वो ये देखिए बिना किसी मोल्ड के एकदम परफेक्ट क्रिस्पी हमारे कोन बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए ठंडा हो गया है, हल्का सा आसपास से अंदर की तरफ करके आराम से ये निकल आता है। ठंडा होने पर ही निकालें, गर्म में ये ना करें। और आप देखेंगे ये अंदर तक अच्छे से सिके हैं। सभी कोन हमारे बनकर तैयार हैं। अब हम।